तो ये देखिए हमारा मटर पनीर की स्वादिष्ट रेसिपी बनके तैयार है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव और राजीव किचन इन्फॉर्म आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे मटर पनीर की रेसिपी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
मटर पनीर की रेसिपी के लिए फ्रेंड्स हमने 250 ग्राम पनीर लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है और दो हरी मिर्च को हमने दो भागों में बांटा है। और सबसे पहले हम एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें तेल डालेंगे और पनीर को फ्राई करेंगे हम। आपको डीप फ्राई पसंद हो तो डीप फ्राई करें, या तो बगैर फ्राई किए पसंद हो तो आप बगैर फ्राई किए ही इस रेसिपी को बना सकते हैं, मटर पनीर की रेसिपी को। मुझे फ्राई किया हुआ पनीर पसंद है। तो हमारा पनीर फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें पंचफोरन डालेंगे, फिर हरी मिर्च और जो हमने प्याज बारीक काटा था उसको डालेंगे और इन सबको बिल्कुल सॉफ्ट होने तक इसे मीडियम फ्लेम पर ढक के इसे पकाएँगे ताकि ये प्याज हमारा भुन भी जाए और ये सॉफ्ट भी हो जाए। क्योंकि प्याज को हम मिक्सी जार में पीस के इसका ग्रेवी बनाएँगे नहीं, तो इसी में हमें इसे पकाना है। तो हमारा प्याज अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। लहसुन हमने आठ से दस कलियाँ लिया था और अदरक एक इंच का टुकड़ा, दोनों को पीस के हमने इसका पेस्ट तैयार किया था। और इसको भी दो से तीन मिनट तक इसका कच्चापन निकालेंगे। अब हम मसाला इसमें डालेंगे। मसाले में हमने लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और किचन किंग और कश्मीरी पाउडर, इन सब का हमने लगभग एक एक चम्मच लिया है। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा तीखा जैसा पसंद हो आपको उस हिसाब से इसमें डालें। और यहाँ पे थोड़ी सी हम पानी डाल के इसमें मसाले को अच्छे से हम भूनेंगे और मसाले को भी हम कुक करके इसे पकाएँगे। लगभग चार से पाँच मिनट तक मसाले को पकाएँगे और इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि ये मसाले हमारा जल ना जाए। ये देखिए हमारा मसाला तेल छोड़ चुका है। तो फिर इसे ढक्कन हटा के हम दो से तीन मिनट और पकाएँगे इसे। तो ये देखिए हमारा फाइनली मसाला पक चुका है। ये तेल और मसाला बिल्कुल अलग हो चुका है, तो इसका मतलब है कि हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें हरा मटर डालेंगे। हरा मटर हमने लगभग 200 ग्राम के आसपास लिया है फ्रेंड्स। ये देसी मटर है। तो मटर को भी डाल के मसाले में मिला के इसे दो से तीन मिनट तक हम इसे ढक के पकाएँगे। तो ये देखिए तो ये हमारा मटर भी दो से तीन मिनट में ये पक चुका है। अब इसे थोड़ी सी हम चला लेंगे। तो ये देखिए फाइनली हमारा ये मटर भी पक चुका है। इसको हम बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। तो अब हम इसमें टमाटर का प्योरे इसमें डालेंगे। टमाटर का प्योरे हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने पीस लिया था मिक्सी में। तो अब हम इसको भी लगभग तीन से चार मिनट तक इसे भूनेंगे। आप इसे चाहे तो कवर करके भी पका सकते हैं। हमने भी थोड़ी सी कवर करके इसे पकाया है और बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे जल ना जाए। तो ये देखिए हमारा फाइनली टमाटर भी भुन चुका है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, कम ज़्यादा। ये देखिए इसका ये जो गाढ़ापन है मसाले का। अब हम इसमें थोड़ी सी पानी ऐड कर लेंगे और पानी को ऐड करने के बाद हम इसे इसे ढक के पकाएँगे। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी तैयार है। अब हम इसमें पनीर का टुकड़ा डालेंगे जो हमने फ्राई करके रखा था। आपको पनीर फ्राई करके पसंद हो तो डालें, नहीं तो कच्चा भी आप डाल सकते हैं इस रेसिपी में। ये देखिए इसका जो ग्रेवी है ये बिल्कुल बहुत ही अच्छा बन के तैयार है और बिल्कुल गाढ़ी ग्रेवी है। आपको ग्रेवी कम ज़्यादा जैसा पसंद हो, गाढ़ी हो पतली, तो उस हिसाब से आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो अब हम लास्ट में इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। गरम मसाला आधी चम्मच के आसपास हमने लिया है। तो ये देखिए हमारा फाइनली मटर पनीर की रेसिपी बनके तैयार है फ्रेंड्स। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए है ना, बिल्कुल लाजवाब, बिल्कुल ये देखने में लग रहा है ना रेस्टोरेंट स्टाइल। आप भी इस रेसिपी को फ्रेंड्स इस प्रकार से बनाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। और आप अपने घर पे बना के हमें कमेंट करके बताएँ कि ये रेसिपी इस तरीके से बनाने से कैसा इसका टेस्ट आता है। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसी तरह की रेसिपी के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।